नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sarkari today news पर। तो आज हम जिस वैकेंसी के बारे में इंफॉर्मेशन लेने वाले हैं वो है आधार कार्ड की तरफ से निकली हुई लेटेस्ट वैकेंसीज़ के बारे में। सबसे अच्छी बात यह है, आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अलग अलग वैकेंसीज़ हैं जिनके लिए आपको अप्लाई जो है वो करना होगा। कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, वो पूरी जानकारी मैं आगे इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। सो वीडियो को आपको एंड तक पूरा ज़रूर देखना है। फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर एक नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में मिलता रहेगा और समय रहते आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। वैकेंसीज़ की बात करूँ तो और भी बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं जिनको आप हमारी वेबसाइट पर जाके चेक करके अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए सिंपली आपको गूगल में जाना है और वहाँ पे जाके टाइप करना होगा triple W dot Meet Academy dot in और फर्स्ट नंबर पे आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। वहीं से सारे जॉब रिलेटेड अपडेट्स आप ले सकते हैं और चेक करके अप्लाई भी आप कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं रिक्रूटमेंट अपडेट के ऊपर और वहीं पे चल के बाकी की इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है UIDAI की तरफ से आउट किया गया है डायरेक्टली इनकी वेबसाइट पे, और यहाँ पे आपको ऑनलाइन जो है अप्लाई करना होगा। मेल फीमेल दोनों ही कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल हैं और अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे आप ऑल ओवर इंडिया वैकेंसीज है, यहाँ पे अलग अलग लोकेशन के लिए यहाँ पे वैकेंसीज जो है वो रहने वाली हैं, जिसके लिए आपको अप्लाई जो है वो करना होगा। यहाँ पे आपकी एक परमानेंट जॉब रहने वाली है और यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड तक आपकी जो सैलरी है अलग अलग वैकेंसीज़ की यहाँ पे जो कि रहेगी, जिसके लिए आपको अप्लाई जो है वो करना होगा। नेक्स्ट अगर यहाँ पे मैं बात करूँ, यहाँ पे अप्लाई करना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। अलग अलग वैकेंसीज हैं जिनके लिए आपको यहाँ पे अप्लाई करना है, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करूँ एप्लीकेशन फ़ी की, तो यहाँ पे बिल्कुल नील रहने वाली है एप्लीकेशन फ़ी, किसी तरह की कोई एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे नहीं मांगी गई है। वैकेंसीज़ की बात करूँ तो यहाँ पे इंटर्न की वैकेंसीज हैं जिनके लिए इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस भी रहेगा वो आपकी वर्चुअल इंटरव्यू के बेसिस पे जो है रहने वाला है। सैलरी स्केल की यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड तक आपको जो है वो पैसे मिलने वाले हैं इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए। एज लिमिट यहाँ पे मेंशन नहीं की हुई है इन्होंने, ठीक है। और यहाँ पे B Tech, M Tech, M B A और इसी के साथ पी एच डी वाले कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं और अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बी टेक वालों को थर्टी थाउजेंड यह है यहाँ पे प्रेमिसेस के अंदर मिलेगी जो जॉब, वो थर्टी थाउजेंड सैलरी रहेगी। उसके बाद है एम टेक वालों के लिए फोर्टी थाउजेंड है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ यहाँ पे अदर रेलिवेंट फील्ड के लिए यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड तक भी है पी एच डी वालों कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। तो आप चेक करके इसके लिए अप्लाई कर लीजिएगा। एलिजिबिलिटी के लिए नोटिफिकेशन प्लस अप्लाई करने का लिंक मैंने आपको दे दिया है। तो इसी के साथ और भी वैकेंसीज आउट हुई हैं जिसमें आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ ट्वेल्थ वाले कैंडिडेट्स के लिए भी हैं, वो अलग अलग वैकेंसीज हैं, आप चेक करके इसके लिए ज़रूर से अप्लाई कर लीजिएगा। फिर भी आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता ही सकते हैं। मैं आपके लिए सभी तरह की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट अपडेट जो है वो लेकर आता ही रहता हूँ। तो ये आज का नोटिफिकेशन है जो कि आउट किया गया है। अब मैं आपको मिलूंगा नई नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए धन्यवाद जी।